असलामों अलेकुमारामनातुलाई बरकातों। मैं दिल्ली सोओं हूँ, मेरा नाम मुहंबनने सब्छान। मेरा सवाल ह organizing है कि हम ऐसी जगा पे रहते हैं जहां एहले दिसों के मजज़ित है नहीं। है और हमारा काम भी महीं पर है गहां फिले तब ने पहले कभी था हम रहते था हम फूरelect भूरा मिलाठ फोड़ा तूर तो राएं दुद दिखिये इस तरी इसा करना हुआ बाहिसाब का सवाल है कि हम ऐसी जगह हैं जहां आईले अदिस मस्जिद नहीं है देखिए इस तरह के सवालात आते हैं तो मैंकसर एक बात कहते रहता हूं कि हमारे भाई लोग जब कोई कहीं पे शिफ्ट होना चाहते हैं कोई जब लेना चाहते हैं कहीं और मन्तقिल होना चाहते हैं तो उससे पहले सवाल नहीं करते कि वहां पे जाएंगे तो नमाज का क्या मस्ला होगा वहां जाएंगे शिफ्ट हो जाएंगे सब कुछ कारवार शुरू हो जाएगा उसके बाद सबसे लास्ट में अगर फिकर होगी तो नमाद की तिकर होगी। जब कि सबसे पहले फिकर होने चाहिए। अब जाहिसी बात है कि एक आदमी अगर कहीं पे जाकि शिफ्ट हो चुका है, उसका पूरा डिस्सिजिशन है क्या में यह यह रहना है। उसके बाद उसके मनका जब मिले या ना मिले वो बयरहाल उसके जवाब से यानी सवाल जवाब बहुत ज़दा उसको लेना देन नहीं होता है वो सुचता है किसी तरह से कोई हमको एक संद दे देदे, सर्टिफिकर दे दे यहाँ पे हमारा कोई setup बन जाए तो फिकर पहले करनी चाहिए जिसे आप कहीं पर जाना चाहिते हैं सबस्के हले देखते मोहाँ पे स्कूल है की नी बच्चों का मोहाँ पे हॉस्पिटल है के नी भाप पे आप सारी सहोलीयात देखते हैं मजद के बारे में जो नो ने लिए Oo है कि इसले हमारा मशवरा यह कि कहीं पी जाएं तो सबसे पहले मजजीद का मसऽला हल के कि नहीं है और अगर नहीं है तो फिर दूसरी कोशी होनी चाहिए कि आहली थैस्च आमिर करें कुछ अपने हम ख्याल लोगों को कठा करके चाहे एक छोटा सा रूमी सही दसवाई दसका रूमी सही लेकिन एले हदिस मस्जित की बुनियाद डालें वहाँ पर शुरू करें बाकी कुछ दिनों के लिए ये चीज़ हो सकती है कि बही चलो आपने मजबूरी में किसी ऐसे सखस की पीचे आपने नमाज पढ़ लिया जो शिर्क बिदद अलल इलान नहीं करता है शिर्किया, कुफिया, अकीदे का इधार नहीं करता है ऐसा कुछ नहीं देखा जाता है तो चलो उसके पीचे कुछ उनजाईश है कि आप उसके पीचे नमाज पढ़ लें लेकिन अगर आप जिसको देखें खुले आम शिर्क करते हुए, कुफिया करते हुए तो हमीं नहीं कहतें उसके पीचे नमाज जायज नहीं लेकिन ये जरूर कहेंगे कि उसके पीचे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए जिस तरह से कोई शराबी शक्स हो तो ये नहीं कहेंगे कि उसको लड़की देना अपनी लड़की की शादी उससे करना ना जायज है लेकि इतना जरूर कहेंगे कि ऐसे लोगों से लड़कियों का रिष्टा ना करो तो अगर वहां का इमाम कुफर शिर्क में मुंतला नहीं है कुफरिया शिर्किया अकीदे का हमिल नहीं है तो आप जो है नमाज पढ़ सकते हैं लेकिन फिर भी बेहतर नहीं है बेहतर यह है कि जो अहले तोहीद हो और सारी सुनतों पर अमल करता हो उसके पिछे नमाप पढ़ना चाहिए तो कुछ दिये के लिए आरजी तोर पर ऐसे लोगों के पिछे नमाप पढ़ सकते हैं जो शिर्किया कुफरिया अकीदे के हामिल नहीं है और सुनतों में कोता ही है लेकिन अगर शिर्क कुफर के अकीदे का इजहर करता है तो ऐसे लोगों के पिछे नमाप नहीं पढ़नी चाहिए अमीद ही कि आपके जवाब मिल गया होगा